Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो जैसा कि हम आपको टेन टेन सीरीज के क्वेश्चन करवा रहे हैं, तो आज हमने यहाँ पे चैप्टर लिया है Minral Nutrition प्लांट फिजियोलॉजी का सेकेंड चैप्टर है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, magnesium is a component of option A chlorophyll, option B दिया है साइटोक्रोम, ऑप्शन सी है हीमोग्लोबिन और ऑप्शन डी है हीमोसाइनिन। तो राइट आंसर यहाँ हमारा ए है, यानी कि क्लोरोफिल। जो मैग्नीशियम होता है वो क्लोरोफिल का कंपोनेंट होता है। तो magnesium is an important constituent of chlorophyll and found in all green plants and essential for photosynthesis. तो question number next, plants takes zinc in the form of option A Z N S O four, option B Z N two plus, option C Z N O, option C Z N. तो राइट आंसर हमारे यहाँ पे बी है जेड एन टू प्लस। जो प्लांट्स होता है हमारा जेड एन टू प्लस के फॉर्म में जिंक को लेता है, और जो हमारा जिंक होता है वो, वो सभी प्लांट्स में एब्जॉर्प्शन के लिए डाइवेलेंट फॉर्म में अवेलेबल होता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, grey spots of oat are caused by deficiency of option A copper, option B zinc, option C manganese और ऑप्शन डी आयरन। तो राइट आंसर हमारे यहाँ पे ऑप्शन सी है, यानी कि मैग्नीज। जो हमारा ये सिम्टम होता है, ये जो पत्तियाँ होती हैं और इरेगुलर ग्रे ब्राउन टाइप की होती हैं उसमें पाया जाता है, और ये ब्राउन इलोंगेटेड स्पेक और स्टेक टाइप में ज़्यादा होता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा, which are which one of the following element is almost non essential for plants? Zinc, option B sodium, option C calcium, option D molybdenum. तो राइट आंसर हमारा बी है यहाँ पे सोडियम। सोडियम जो हमारा प्लांट के लिए नॉन एसेंशियल होता है, और जो बाकी सिक्सटीन हमारे नेसेसरी है प्लांट्स के लिए एलिमेंट्स, उसका नाम बता दूँ मैं आप लोगों को फटाफट। Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, magnesium, calcium, iron, copper, boron, zinc, manganese, molybdenum and chlorine. तो चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, manganese is required in plant cell wall formation, option B photolysis of water during photosynthesis, option C chlorophyll synthesis और option D nucleic acid synthesis. तो राइट आंसर हमारा बी है ऑप्शन है, यानी कि photolysis of water during photosynthesis. तो मैग्नीज की रिक्वायरमेंट जब वो वाटर की फोटोलिसिस होती है फोटोसिंथेसिस के दौरान, तो उस टाइम उसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। The first stable product of fixation of atmospheric nitrogen in leguminous plant, option A N O three minus, option B glutamate, option C N O two minus और ऑप्शन डी अमोनिया। तो हमारे यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी है, यानी कि अमोनिया। नाइट्रो नाइट्रोजनस एंजाइम होता है वो हमारा M O F E protein यानी कि मॉलिब्डेनम आयरन प्रोटीन होता है, एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है और जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है उसको अमोनिया में कन्वर्ट करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, deficiency symptom of nitrogen and potassium are visible first in ऑप्शन ए दिया है हमारा सेनेसेंट लीव्स, ऑप्शन बी दिया है यंग लीव्स, ऑप्शन सी दिया है रूट्स और ऑप्शन डी दिया है बर्ड्स। तो राइट आंसर हमारे यहाँ पे ऑप्शन ए है, यानी कि senescent leaves. Deficiency symptoms appear first in young leaves and young tissues in case of elements. Question number eight है हमारा, Which of the following element is a constituent of biotin? Option A magnesium, option B calcium, option C phosphorus और ऑप्शन डी सल्फर। तो राइट राइट आंसर हमारा सल्फर है, यानी कि ऑप्शन डी। जो ये होता है बायोटिन का कंस्टिट्यूएंट होता है, ये सल्फर होता है। सल्फर होता है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है ना, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में दो विटामिन के फॉर्म में होता है, थायमिन एंड बायोटिन। तो बायोटिन इसका सल्फर का ही कंस्टिट्यूएंट हुआ, तो राइट आंसर हमारे यहाँ पे सल्फर होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। नाइन है हमारा, which of the following is correctly matched? Option A passive transport of nutrients और डैश करके ATP, option B apoplast dash plasmodesmata, option C potassium readily immobilised, option D Bakanae of rice seedling F Skoog. तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन यहाँ पे सी सही है, यानी कि पोटेशियम रेडिली इमोबिलाइजेशन में हेल्प करता है। क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ, टेन एंड लास्ट हमारा, which of one of the following help in absorption of phosphorus from soil by plants? Option A Glomus, option B Rhizobium, option C Frankia और ऑप्शन सी एनाबिना। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए है, यानी कि Glomus. Some fungi form symbiotic association with plants, और प्लांट्स माइक्रोराइजा कहलाता है, और जो ग्लोमस जीनस का बहुत सारे मेंबर ही होते हैं वही माइक्रोराइजा बनाते हैं मिलकर। तो thank you so much guys, I hope लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग आप लोग कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो या फिर कोई भी क्वेरी तो आप लोग मुझे कमेंट बता भी सकते हैं। तो थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।